इस साल जहां देश के जात राज्यों में बारिश ने कहर बर पाया है तो वहीं कई राज्ये कई जिले ऐसे भी रहे जहां किसान बस बारिश की रहा तकते रह गए ऐसा ही कुछ हाल रहा जारखन की जामताड़ा जिले का भी जहां उपयोग तो बारिश नहीं होने से धान की र खेती का लक्षय निर्धारित किया गया था लेकिन इस साल इसके बिल्कुल विपरित महस एक प्रतीशत यानि की 520 हेक्टर भूमी में ही धान की रोपनी हो सकी है वहीं सुखे के स्थिती को देखते हुए अब तक विभाग की ओड से भी कोई वेकल पे खेती की विशेश कवा बीच्वार ने बताया कि इससाल बारिश कम हुई है इसे देखते हुए किसानों को वेकलपी खेती करने के लिए प्रेडित किया जा रहा है अब तक जिला तथा प्रखंड स्तर पर कर्मुशालक आयूजन किया गया जहां सक्रिय किसानों को मौसम के अनुकूल वेकलपी खेती करने को प्रेडित किया गया है वेकलपिक खेती विस्तार को लेकर राज्य मुख्याले को जिलास्तर से तैयार कारे यूजना का प्रस्ताव भी बीज़ा जाएगा इसके बाद राज्य मुख्याले की ओड से जो भी सुझा हो आएगा उसका पालन किया जाएगा इस बीच हमारे समवादाता शेक समीम ने कुछ किसानों से भी बादशीत की जिन में से एक किसान बबुलाल ने क्या कहा चलिये जानते हैं कोई आगे बचरों खेंती परां शेक से नहीं अगले साल अगले साल अग्ले साल आई साल इस सही वहाता है वहीं जामताड़की किसान भुवनेश्वर हजदा ने कहा कि बादल तो दिख रही है लेकिन बारिश नहीं हो रही चास होई नहीं तो एक खोन अब दे खेति सुरो हई नहीं जलाई नहीं जलाई नहीं जलाई जलाई तो सरकार की बोलते चाओ मना संसा चलाई तो भारी पड़ी जलाई आगे बचरो खेति होई नहीं ए बचरो खेति होग नहीं कि नाम कि चास सुरो हैं छे ना चास जलाई नहीं जलाई चास होई नहीं यह बचरो खेति होई नहीं दरसल मौनसुन आने के बाद भी बारिश की रफतार नहीं बड़ी है जिसका असर खेति पर साफ देखने को मिलाई नहीं सुन देख से आने वा बारिश की धीमी रफतार के कारण धान रोपनी प्रभावित हो रही है धान रोपनी का लक्षे 52,000 हैक्टर रखा गया था इसके विप्रित अभी तक महस एक प्रतिशत यानि की 520 हैक्टर में ही रोपनी हो पाई है बीरो रिपोर्ट शेक समीम जामता पड़ा ग्रामी न्यूज